हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आप सभी को Talent Institute में स्वागत है। DU/SOL का important notes, BA program BA Hons third semester second year history इतिहास। ये है history of Indian art. Okay, धरोहर क्या है, जो क्या समझते हैं कि कला और वास्तुकला से संबंधित धरोहर देश के पहचान निर्धारित करती है। ओके, जो कि आज इसका पेपर है, 2:30 से स्टार्ट होगा। ओके बच्चों, तो आप लोग इसको, इसका आंसर देखिएगा अभी और अच्छे से पेपर दीजिएगा आप लोग। तो अभी तक जो भी बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और अपने दोस्तों को वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो प्लीज़ अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि कोई छूट ना पाए आपका दोस्त। ओके बच्चों, तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। आगे के हेल्प के लिए ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक्स करने में कंजूसी न दिखाएं। ओके, अच्छा लगता है जब लाइक आता है वीडियो पे तो। चलिए अब इसका आंसर देखते हैं। चलिए, धरोहर क्या है, क्या समझते हैं कि कला और वास्तुकला से संबंधित धरोहर देश की पहचान निर्धारित करती है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। सांस्कृतिक और प्राकृतिक महत्व का स्थलों को हम विश्व धरोहर या विरासत कहते हैं। सांस्कृतिक और प्राकृतिक महत्व के स्थलों को हम क्या कहते हैं? विश्व धरोहर या विरासत कहते हैं। यह स्थल ऐतिहासिक और पर्यावरण के लिहाज से भी महत्वपूर्ण होते हैं। इनका अंतर्राष्ट्रीय महत्व होता है और इनके संरक्षण हेतु विशेष प्रयास किए जाते हैं, यानी देख रेख करने का विशेष प्रावधान रखा जाता है। ऐसे स्थलों को आधिकारिक तौर पर संयुक्त राष्ट्र की संस्था यूनेस्को विश्व धरोहर का मान्यता प्रदान करती है। कोई भी स्थल जो मानवता के लिए जरूरी है, जिसका कि सांस्कृतिक और भौतिक महत्व है, उसे यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर के तौर पर मान्यता दी जाती है। किसी व्यक्ति का अपना धरोहर, धरोहर से संबंध उसी प्रकार का है जैसे एक बच्चे की, बच्चे का माँ से संबंध होता है। हमारी धरोहर हमारा गौरव है और यह हमारे इतिहास बोध को मजबूत करते हैं। हमारी कला और संस्कृति के आधार पर आधारशिला भी, आधारशिला भी हमारे विरासत स्थल ही है। इतना ही नहीं, हमारी विरासतें हमें विज्ञान और तकनीकी से भी रूबरू कराती है। यह मनुष्यों तथा प्रकृति के मध्य जटिल संबंधों को दर्शाता है और मानव सभ्यता की विकास गाथा को कहानी भी बयां करता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन ए एफ में स्पष्ट कहा गया है कि अपनी समग्र संस्कृति के समृद्ध धरोहर का सम्मान करना और इसे संरक्षित रखना प्रत्येक भारतीय नागरिक का क्या है, कर्तव्य है। यह दुर्भाग्य ही कहा जाएगा कि हम अब तक अपने विरासत स्थलों के सामाजिक और सांस्कृतिक महत्व पर ही बत-, बात करते आए हैं, जबकि आर्थिक विकास में इनकी भूमिका अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। यह एक ऐसा पक्ष है जिसे हम नजर नज़रअंदाज करते आए हैं। विरासत स्थलों के आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका। भारत एक ऐसा देश रहा है जिसका इतिहास विविधता से भरा हुआ है। दुनिया की प्राचीनतम हड़प्पा सभ्यता से जहां हम सर्वोत्तम नगर योजना के गुर सीख सकते हैं, तो जयपुर के जंतर मंतर और वेधशालाओं में हम समकालीन वैज्ञानिक विकास की झलक देख सकते हैं। इतिहासकारों का मानना है कि बहुत से भारतीय राजाओं ने अपने किले और स्मारकों का निर्माण तब कराया जब उनके क्षेत्र में अकल पड़ा हुआ था, अकाल पड़ा हुआ था, ताकि इमारतों के निर्माण के साथ साथ उन्हें रोजगार भी दिया जा सके। हमारे आज के नीति निर्माता भी इससे सबक ले सकते हैं। हमारे विरासत स्थलों की एक प्रमुख विशेषता यह है कि उनके निर्माण में स्थानीय संसाधनों और स्थानीय कला विशेषताओं का जमकर उपयोग हुआ है। जाहिर है यह कौशल आज भी वहाँ के स्थानीय समुदाय में विद्यमान है। अतः इनको संरक्षण प्रदान कर स्थानीय स्तर पर रोजगार सृजन किया जा सकता है। भारत में हजारों ऐसी विरासत स्थल है जिनकी संरचना बहुत ही मजबूत है। राजस्थान के बहुत से किलों का आधुनिक सुविधाओं से लैस होटलों में तब्दील किया जा चुका है। होटलें या संग्रहालय या पुस्तकालयों के रूप में उपयोग किए जाने वाले जाने के अलावा इस प्रकार की इमारतों को आसानी से स्कूल या क्लिनिक के रूप में उपयोग करने का अनुकूल बनाया जा सकता है। समस्या तथा चुनौतियाँ। ऐतिहासिक धरोहर के मामले में भारत अत्यंत ही समृद्ध है। उपमहाद्वीप के प्रत्येक क्षेत्र में बड़ी संख्या में स्मारकीय भवन है। फिर भी भारत में पंद्रह हजार से भी कम स्मारक और विरासत स्थल कानूनी रूप से संरक्षित है। वहीं ब्रिटेन जैसे छोटे से देश में छः लाख स्मारकों का वैधानिक संरक्षण प्राप्त है। भारत में राष्ट्रीय, राज्य या स्थानीय महत्व के स्मारक उपेक्षा के शिकार है। अतिक्रमण एक ऐसी चुनौती बन गई है कि लोग इन स्मारकों के प्रवेश द्वार पर सुबह सुबह दातुन करते, अपने मवेशियों और पालतू जानवरों को सैर कराते देख जाते हैं। हमारे विरासत स्थलों के दयनीय स्थिति के जिम्मेदार वे संस्थाएं और निकाय हैं जिन्हें इनके संरक्षण का दायित्व दिया गया है। ये संस्थाएं असफल इसलिए है क्योंकि वे इनके आर्थिक संभावनाओं से अनजान हैं। इस दिशा में पहला कदम यह सुनिश्चित करना होगा कि स्मारक और पुरातात्विक स्थल का दौरा आगंतुकों के लिए रोमांचक अनुभव साबित हो। दशकों के पुरातात्विक प्रयासों के बाद भारत में हजारों विरासत स्थलों की खोज हुई है जो प्रसिद्ध हड़प्पा सभ्यता के समकालीन है। इन स्थलों के बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। वहीं पर्यटन विभाग भी इन स्थलों के ऐतिहासिक महत्व का प्रचार प्रसार करने में असफल रहा है। इस दिशा में तत्काल प्रभावी कदम उठाने होंगे। भारत में यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त 35 विश्व धरोहर स्थल हैं। दुनिया के केवल कुछ ही देशों में यह संख्या 35 से अधिक है। आवश्यक यह है कि इन स्थलों के साथ जुड़े संगीत, भोजन, अनुष्ठान, पोशाक, व्यक्तित्व, खेल, त्यौहार आदि के बारे में जानकारी इकट्ठा करें ताकि आगंतुकों को ये जानकारियाँ देकर हम आर्थिक लाभ कमा सकें। यदि हम अपनी विरासत को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो इसको आर्थिक लाभ से जोड़ना होगा और इसके लिए तो सांस्कृतिक क्षेत्र को उदारीकरण की परिधि में लाया जाना चाहिए। जब ये स्थल आर्थिक महत्व वाले बन जाएंगे तो इनके रख रखाव के लिए निजी और सार्वजनिक क्षेत्रों के बीच प्रतिस्पर्धा देखेंगे, देखने को मिलेगा। दुनिया भर में कुल दस सौ बावन विश्व धरोहर स्थल है। इनमें से 814 सांस्कृतिक है, 203 प्राकृतिक और 35 मिश्रित है। भारत में फिलहाल 27 सांस्कृतिक, 7 प्राकृतिक और एक मिश्रित सहित कुल 35 विश्व धरोहर स्थल है। भारत की संस्कृति देश के इतिहास से जुड़ी हुई है। भारत का ऐतिहासिक स्मारक ताजमहल विश्व की प्रसिद्ध इमारतों में से एक है। अब यह इमारत शाहजहां के राजवंशों के प्रतीक मात्र रह गई है। अनेक राजा, महाराजा तथा राजवंशज विभिन्न ऐतिहासिक स्मारक अपने प्रतीक के रूप में छोड़ गया है। भारत में दो प्रकार के सांस्कृतिक धरोहर है। पहला है भौतिक धरोहर जिसे स्पर्श कर सकते हैं, और दूसरी है अदृश्य धरोहर जिसे हम देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, लेकिन इतिहास उसे बयां करता है। हजारों वर्षों से भारत में अनमोल ऐतिहासिक स्थल है। 1972 में यूनेस्को ने विश्व की सांस्कृतिक तथा प्राकृतिक धरोहर की सुरक्षा के लिए नियम बनाया था। सन 2007 में यूनेस्को ने घोषित किया कि विश्व में 830 सांस्कृतिक धरोहर है, उनमें से 27 भारत में है। सन उन्नीस सौ तिरासी में भारत में स्थित अजंता एलोरा तथा ताजमहल को विश्व की प्रथम सांस्कृतिक धरोहर घोषित किया गया। खजुराहो के स्मारक, सांची के बौद्ध मठ, हुमायूं का मकबरा भी प्रसिद्ध है। 2007 में यूनेस्को ने लाल किले को भी ऐतिहासिक स्मारक घोषित किया है। 2007 में अपने लाल किला का भी कर दिया है ऐतिहासिक स्मारक। ओके बच्चों, तो ये रहा आप लोग का क्वेश्चन हिस्ट्री इंडियन ऑफ आर्ट का है ये। तो बच्चों आप लोग का दो तीस से पेपर है। ओके, मुझसे जितना हो पाया मैंने आप लोग के लिए क्वेश्चन कर दिया है। बहुत सारा वीडियो है, आप लोग प्लेलिस्ट में चेक करिए और पढ़िए। ओके, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में बच्चों। ऑल द बेस्ट सभी बच्चों के लिए, हमारे शुभकामना सभी के साथ। आप लोग अच्छे से पेपर दीजिए। Okay, thank you so much बच्चों।